नमस्कार, जय हिंद स्टूडेंट्स। आप सभी को जैसा कि पहले से पता है कि हम लोग यूपी पीएससी एपीएस साथ ही यूपी ट्रिपल एससी ऑडिटर का एक कंबाइंड बैच शुरू कर रहे हैं 2 अक्टूबर 23 से। ये बैच इवनिंग में रहेगा, नौ सवा नौ बजे के आसपास चलेगा और ये लाइव सेशन पर बेस्ड होगा। लाइव सेशन का मतलब है कि आप लोग मेरे से जूम मीटिंग के द्वारा जुड़ेंगे और मुझसे वन टू वन कम्युनिकेट करके बात कर पाएंगे, ना कि यूट्यूब या अदर प्लेटफॉर्म जिसमें बच्चे पूछ ही नहीं पाते अपने सवाल। तो हम लोग ये बैच किस तरह शुरू करेंगे, कैसा रहेगा हमारा पूरा पैटर्न और आप लोग अपने इस वैकेंसी को कैसे Crack कर पाएंगे कंप्यूटर्स में, उसकी श्योरिटी कैसे है। तो चलिए मैं आपको कुछ पूरा डिटेल में बता रहा हूं, ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को और फिर हमारे बैच का बेनिफिट आप मैक्सिमम कैसे उठा पाएंगे उस पर भी डिस्कस करेंगे। पहले बच्चों हम लोग डिस्कस कर लेते हैं इस टूल के या एडवर्टीजमेंट के बारे में। ये एडवर्टीजमेंट आपको यूपीपीएससी एपीएस की है, आप लोगों को पता भी है इसके बारे में। और इसमें हमारा जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है हमारा कंप्यूटर सेक्शन। कंप्यूटर सेक्शन में आप लोगों को दो पार्ट दिखाई दे रहे होंगे। एक है कंप्यूटर का खंड सी, जिसके अंतर्गत आप लोगों को यहाँ पर पूरा का पूरा डिटेल में दिखाई दे रहा होगा कि हम लोगों को कंप्यूटर्स का प्रैक्टिकल्स प्लस कंप्यूटर का थ्योरी वाला पोर्शन पूरा करना है। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं ताकि आपके लिए आसानी हो जाए। अब देखिए आपको यहाँ पे साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा कि ये कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, पहले तो सिलेबस को थोड़ा देख लें। इसमें विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम आपसे पूछा गया है और वो भी पूरा डिटेल में। इसके बाद सेकंड पार्ट में आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पूछा गया है, लेकिन बच्चों माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में बहुत सारे लोग वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट पर बैठे हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप बाकी पोर्शन जैसे कि डेटाबेस और आउटलुक खासकर जरूर इसे फिनिश कर लीजिए। नेक्स्ट, इसमें आप लोगों को वर्ल्ड वाइड वेब जैसे कि कुछ इंपॉर्टेंट वेबसाइट हैं, ये सारी चीजें, इनसे जुड़े हुए बहुत सारे क्वेश्चंस बनने वाले हैं बच्चों। ईमेल पर सबसे ज्यादा फोकस करना होगा बिकॉज मेल भेजना पाने के साथ साथ सारी सेटिंग्स कैसे किया जाता है, एड्रेस बुक और साथ ही साथ आप लोगों के प्रोटोकॉल्स, ये सब चीजें। प्रेजेंटेशन पर भी अलग से ध्यान दिया गया है। देखिए इन लोगों ने आपको ध्यान से दिख रहा होगा तो पावर पॉइंट यहाँ पर अलग से लिखा हुआ है और प्लस प्रेजेंटेशन के ऊपर भी इन लोगों ने अलग से एक हेडिंग डाली हुई है। ये तो बात हो गई 50 नंबर्स के एमसीक्यूज की। नेक्स्ट जो प्रैक्टिकल पार्ट है उसमें भी आप लोगों को वही सिलेबस आपको दिखाई दे रहा होगा, लेकिन ये पूरा का पूरा सिलेबस जो दिख रहा होगा इसमें आपका ईमेल, इंटरनेट, ऑफिस जिसमें कि आप लोगों को document writing, mail writing, punctuation, inserting table, diagrams, PowerPoint और एक्सेल की शीट फॉर्मूलाज हैं। ये आप लोगों का रहेगा सारा का सारा प्रैक्टिकल्स में।
इसी के साथ साथ अगर आप लोग ऑडिटर की बात करें तो ऑडिटर के सिलेबस में देखा जाए तो हमारे पास सिलेबस लगभग मैच करता है। मैं आपको बता दूं कि ऑडिटर के सिलेबस में पंद्रह नंबर का आपको computer portion है, लेकिन इसमें कुछ पार्ट एक्स्ट्रा है। जैसे अगर हम लोग बात करें इन दिस पार्ट तो question paper candidate has to introduce a computer fundamental, ये वाली लाइन बिल्कुल सेम उसी तरीके की है। आपको email, social networking, e governance, digital financial tool लगभग मैच करता हुआ है। थोड़ा सा जो अलग है वो इसमें है कि आप लोग फ्यूचर स्किल और साइबर सिक्योरिटी के बारे में कुछ एक्स्ट्रा डालेंगे, क्योंकि ये सारा का सारा कंटेंट जो है वो ट्रिपल सी से इन्होंने उठा लिया है। जो वर्ड एक्सेल और बाकी चीजें हैं वो सेम है, लेकिन यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साथ ही साथ बिग डेटा और डीप लर्निंग और यूं कहिए कि मशीन लर्निंग, आईओटी, ये कुछ लाइनें इन्होंने एक्स्ट्रा ऐड कर दी हैं। तो इसके एमसीक्यूज होंगे। तो हम लोग बच्चों पहले जो पोर्शन कॉमन है वो नीचे की तीन लाइन छोड़ दी जाए तो अप्रोक्सीमेट सारा पोर्शन कॉमन है। हम लोग पहले इसका प्रैक्टिकल प्लस एमसीक्यू फिनिश करेंगे, फिर ऑडिटर की ये लाइनें आप लोगों को सेपरेटली पढ़ाई जाएंगी। अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो आप सभी को सजेस्ट किया जा रहा है कि आप प्ले स्टोर या एप्पल स्टोर से ICE ACADEMY बाय मिनेश ये आप लोग जरूर डाउनलोड कर लें। एप्पल स्टोर में आपको दिक्कत हो रही है तो आप मेरे व्हाट्सएप पर जरूर मैसेज कर लें, व्हाट्सएप नंबर यही है और आप लोगों को मैं लिंक दे दूंगा। जब आप इसे ज्वाइन करेंगे तो आपको शुरुआत में ही और फ्रंट स्क्रीन पर एक बड़ा सा बैनर दिखाई देगा एपीएस का और आप उसे ज्वाइन कर पाएंगे। अब मैं आपको दिखाता हूं क्या-क्या कोर्सेज कंटेंट में अवेलेबल है। बच्चों एपीएस का जो कोर्स और ऑडिटर का कोर्स बनाया गया है ये दो तरीके से डिजाइन किया गया है, सिक्स मंथ और ट्वेल्व मंथ। सिक्स मंथ उनके लिए है जो खासकर ऑडिटर हैं और उनका पेपर ऑलमोस्ट दिसंबर तक होने की उम्मीद है, तो वो सिक्स मंथ वाला कोर्स ले लें, उनके लिए बेनिफिट होगा, इसमें वो सारा काम कर पाएंगे। जो साथ ही साथ एपीएस के हैं उनको मैं सजेस्ट करूंगा कि वन ईयर वाला कोर्स लें, जिसमें डिस्काउंट भी है फिफ्टी परसेंट और इसमें आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि आपको एमसीक्यू प्लस प्रैक्टिकल दोनों कवर हो जाएंगे, क्योंकि एक साल के ड्यूरेशन में ऑलमोस्ट ये एग्जाम हो ही जाएगा। अब अगर मैं इसके कंटेंट पे बात करूं तो कंटेंट में तो शुरुआत में आपको सिर्फ एक नोटिफिकेशन है, बाकी इसके बाद मेन टॉपिक आता है आपका वीडियो सेक्शंस। बच्चों ये वीडियो सेक्शंस आप लोगों के वो सेक्शंस हैं या वो वीडियोस हैं जो मेरे पास पहले से प्री रिकॉर्डेड हैं, जो कि आपकी ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करने के पहले आपको बहुत हेल्प करेंगे। आप लोग इस प्री रिकॉर्डेड क्लासेस में शुरुआत करेंगे पहले कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम से, ये सारे के सारे, जिसमें आपको folders, files, accessories, shortcut keys, ये सारी चीजें बताई जाएंगी। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड प्रोसेसिंग, ये आप लोग पूरा देखेंगे, जो मेन मेन टॉपिक्स हैं आपको इसमें ऐड कर दिए गए हैं। साथ ही साथ आप लोगों का स्प्रेडशीट और आप लोगों का इंटरनेट, इंटरनेट की वो सारी चीजें जो आपके सिलेबस में हैं वो सब चीजें इसमें डाल दी गई हैं, और ईमेल, ये भी सारी।
ईमेल में आपको आउटलुक भी ऐड कर दिया गया है और साथ ही साथ आप लोगों को इसमें आखिरी में आप लोगों को जो लास्ट पोर्शन है वो भी इसमें ऐड कर दिया गया है, जो कि आप लोगों का है पावर पॉइंट या प्रेजेंटेशन। तो बच्चों ये तो आप लोगों के हैं सारे प्री रिकॉर्डेड वीडियोस जो आपको पहले से देख लेने चाहिए, क्योंकि जब लाइव सेशन होगा तो आपको पहले से आता होगा तो आप क्रॉस क्वेश्चन अच्छे बना पाएंगे। नेक्स्ट आपको पीडीएफ नोट्स में हमने कोशिश की है कि आपको हर चीज के पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिले। इस पर रेगुलर काम भी चल रहा है, ऑलमोस्ट रोज एक या दो पीडीएफ अपलोड होती हैं। कुछ किताबें हैं जो पूरी की पूरी पीडीएफ फॉर्म में हैं जो बच्चों को पहले से रिक्वायर्ड थी। अच्छा एक चीज और, बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछते हैं क्या डेटा डाउनलोड हो जाएगा? हाँ बच्चों, इस कंटेंट को आप लोग यानी पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड करके रख सकते हैं, प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, इसकी परमिशन सभी बच्चों को दी गई है ताकि आप लोग इस क्लासेस को दूसरे एग्जाम में भी अच्छे से यूज कर पाए। अब इन किताबों को या इन पीडीएफ को आप लोग पढ़ने के लिए इस्तेमाल कर पाएंगे ताकि आप लोगों को जो भी वीडियोस में प्रॉब्लम आ रही है वो पीडीएफ से कवर हो सके। कुछ इंपॉर्टेंट, हाँ पीडीएफ मैंने इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों में रखी है ताकि आपको बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। जैसे मैं आपको दिखा देता हूं, ऑपरेटिंग सिस्टम एंड ऑफिस से जुड़ी हुई ये पूरी की पूरी पीडीएफ है जिसमें आप लोगों के सारे के सारे कंटेंट ऑलरेडी पूरे के पूरे अवेलेबल हैं। देखिए सारा का सारा डिटेल स्टडी में आपको पूरा समझाया गया है ए टू जेड। लेकिन बच्चों ये उतने हेल्पफुल नहीं होती है, हेल्पफुल वो होती है जब आप वीडियो क्लासेस कर लेते हैं और उसके बाद फिर आप लोगों को मेन टॉपिक जो आता है वो है एमसीक्यू। एमसीक्यू के जो कॉमन एमसीक्यूज हैं उनमें हमने चैप्टर वाइज, साथ ही साथ मैं आपको दिखा देता हूं, जैसे ये चैप्टर है आप लोगों का ऑपरेटिंग सिस्टम का, तो इसके सारी के सारे ऑपरेटिंग सिस्टम से जुड़ी हुई क्लासेस। साथ ही साथ आप लोगों को, अच्छा बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर हिंदी में नहीं है। नहीं बच्चों, हिंदी में पीडीएफ ज्यादा है, हिंदी के अंदर एमसीक्यूज बहुत ज्यादा है। उसके साथ आप लोगों को और रेगुलर पीडीएफ भी इसमें अपलोड हो रही है। कुछ बुक्स की भी स्कैन कॉपीज हैं जो आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्म में यहाँ पर मिल जाएंगी ताकि आप लोग और अच्छे से डिटेल में आप लोग कर पाएं। तो ये बच्चों आप लोगों के लिए पूरा बना दिया गया है और रेगुलर इस पर काम चल भी रहा है। कुछ पीडीएफ ऐसी भी हैं जो कि आप लोगों के लिए ऑडिटर के लिए स्पेशली हैं, तो वो पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। ऑडिटर, ऑडिटर की मेरे मैंने एक पीडीएफ बहुत ही अच्छी मुझे नेट पे अवेलेबल मिल गई थी जिसमें उसके सारे सब्जेक्ट यानी कि आप लोगों की अकाउंटिंग भी वो भी है जुड़ा हुआ, तो आप इस पीडीएफ को जरूर देखिएगा, ये आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगी। अब जितने भी रिकॉर्डेड के बाद लाइव सेशंस होंगे वो लाइव सेशंस यहाँ पर टॉपिक वाइज रिकॉर्ड होकर आके सेव हो जाएंगे ताकि अगर आपकी क्लासेस मिस हो गई हैं तो आप लोग अपनी क्लासेस को यहां से रिकवर कर सकें। दूसरी चीज, तो ये तो बात हो गया पहले से जो कंटेंट आपको प्रोवाइड कर दिया गया है और रिकॉर्डेड क्लासेस और एमसीक्यूज ऐड होते रहेंगे, आपको पता चलता रहेगा।
एक चीज और बच्चों, आप लोगों के लिए एक सेपरेट चैट रूम बनाया गया है ताकि आप लोग डिस्कस कर सकें। वो चैट रूम आप लोग अपने ऐप में नीचे देखेंगे, चौथा बटन होगा, तो उस पर आप जाएंगे तो आपने अगर कोर्स बाय किया है तो आपको चैट रूम मिल जाएगा जिसमें बच्चे डिस्कस करते रहते हैं अपनी पूरी क्लासेस और अपना सारा कुछ। एक चीज और, जब आप चैट रूम पे जाएंगे तो आपको टॉपिक सबसे ऊपर ही मैं कब है आपकी नेक्स्ट क्लास उसका पूरा डिटेल आपको यहाँ पे ऊपर ही पिन कर देता हूं ताकि आपको पता चल जाए कि हमारी नेक्स्ट क्लास कितने समय पर है और क्या यूजर नेम है और क्या पासवर्ड है। यहाँ पे डायरेक्ट लिंक भी है, आप लोगों के पास अगर जूम मीटिंग ऐप होगा तो आप इसे क्लिक करके तुरंत लाइव आ पाएंगे। क्लासेस में लाइव होने के लिए पाँच छह मिनट पहले से ही लाइव हो लीजिएगा, यानी कि ज्वाइन कर लीजिएगा और वेटिंग लिस्ट में वेट करिएगा। तो ये तो बात हो गई आप लोगों की। और ये आपके क्लास में जो बच्चे डिस्कस करते हैं वो बहुत ही अच्छी एक, एक हेल्दी डिस्कशन होता है, ताकि बच्चों की जो भी डाउट है वो मैं समय समय पे कॉल करके या समय समय पर आप लोगों को यहाँ पर डिस्कस करता रहता हूँ। तो ये तो बात हो गई नोट्स को लेकर। अब चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं कि हमारी क्लासेस कैसे ज्वाइन होंगी। आप लोगों को जूम मीटिंग मैं थोड़ा सा बताने जा रहा हूं क्योंकि बहुत सारे बच्चे हमारे यहाँ नए हैं, वो जूम ऐप नहीं। तो बच्चों जूम को ज्वाइन करना बहुत आसान है। आप लोग सीधा ऐप ओपन करिएगा, आप लोग इसको अपने डेस्कटॉप पर भी चला सकते हैं, आप लोग इसको अपने फोन पे भी चला सकते हैं। आप सीधा ज्वाइन बटन दबाइएगा और आपको मीटिंग आईडी और पासवर्ड डालना होगा। मीटिंग आईडी के साथ साथ आप अपने नाम से ही लॉगिन करिएगा। नाम से लॉगिन करने पे मेरे से मेरे को आपके साथ कम्युनिकेट करने में आसानी होगी। बस सीधा ज्वाइन करिएगा, पासवर्ड पूछेगा, पासवर्ड डाल दीजिएगा, या जो मैंने लिंक आपको दिया है उस लिंक को आप अगर क्लिक करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली आप लोग आसानी से ज्वाइन हो जाएंगे। नीचे कभी कभार आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको ऑडियो नहीं सुनाई देती, उसका मेन कारण होता है कि आप लोगों का जब ज्वाइन करते हैं तो नीचे ऑडियो बटन आप लोगों का गलती से ऑफ रहता है। तो जैसे बच्चों आप लोगों ने मीटिंग आईडी यहाँ पे डाली, अपना नाम डाला और जैसे ही ज्वाइन बटन क्लिक किया, आपके सामने मीटिंग ज्वाइन करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। आप लोगों को मैं एक बार इसलिए दिखा दूं ताकि लास्ट मोमेंट पे बहुत सारे बच्चे इसी काम के लिए बिजी हो जाते हैं कि सर ये हम लॉगिन नहीं हो पा रहे। यहाँ अपना पासवर्ड डाल के ओके करिएगा। ये सारी चीजें आपके चैट रूम पर आपको मिल जाएंगी, आप उसी से लॉगिन कर लीजिएगा। कैपिटल स्मॉल का ध्यान रखिएगा। अब देखिए यहाँ से मीटिंग आईडी में आ गया, आप लोगों को बोल रहा है कि आपको पिक्चर्स और ऑडियो लेने की परमिशन है, आप चाहें तो लीजिए, अन्यथा कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर वेटिंग रूम में आपको ये दिखा रहा है। अब जैसे ही मैं अपनी मीटिंग पर लॉगिन करूंगा और आप लोगों को परमिशन दूंगा, आप लोग तुरंत अपने मीटिंग से अंदर आ जाएंगे। तो स्टूडेंट्स जैसे ही आप जूम मीटिंग खोलेंगे आपको ज्वाइन ए मीटिंग पे जाना है और आपको जो मीटिंग आईडी दी गई है वो टाइप करना है, अपना नाम लिखना है और ज्वाइन बटन दबा देना है। जैसे ही आप ज्वाइन बटन दबाएंगे आपसे आपका पासवर्ड मिलेगा, पूछेगा। ये पासवर्ड और मीटिंग आईडी आप लोगों को चैट पे जो मैंने आपको बताया था चैट रूम में सबसे ऊपर पिन मिलेगी।
बस आप लोगों ने जैसे ही प्रिपरेशन कर लिया यहाँ पे ज्वाइनिंग करने के लिए, वेटिंग रूम में वेट करिए, मैं यहाँ से आप लोगों को परमिशन दे दूँगा और लीजिए आप लोग अपनी मीटिंग में दोबारा आ गए, लॉग इन हो गए। आप लोगों को मीटिंग में लॉगिन होने के बाद जो सबसे पहली स्क्रीन आएगी, बस यही इंपॉर्टेंट है बच्चों। स्क्रीन पे नीचे दिया गया है वाईफाई एंड सेलुलर डेटा। जब तक आप इसे नहीं ऑन करेंगे, आप लोगों का जो मीटिंग है या मेरा यूँ कहिए कि जो आपकी माइक है वो आपका एक्टिवेट नहीं होगा। तो आप लोग जब तक इसे नहीं क्लिक करेंगे, आपसे बोलेगा कि आपका माइक एक्टिवेट होने के लिए परमिशन ले रहा है और आप देखेंगे कि आप लोगों के माइक से आवाज आनी चालू हो गई है। साथ ही साथ बच्चों आप लोगों को एक चीज का और ध्यान देना है कि आप लोगों को जो भी सवाल पूछने हैं तो वो सवाल पूछते समय आप लोग नीचे की तरफ देखेंगे तो आप लोगों को सवाल पर आप लोगों को नीचे दिखाई देगा कि नीचे अलग-अलग ऑप्शंस हैं। नीचे ऑप्शंस में आपको मोर ऑप्शंस दिखाई देंगे। इस पर आप लोगों को अपना जो हेडफोन है आप कनेक्ट कर लीजिए, क्योंकि अक्सर बच्चे क्या गलती करते हैं, आप लोगों की आवाज इको होने लगती है, तो इसीलिए आप लोगों को सजेस्ट किया जाता है कि आप हेडफोन्स जरूर यूज किया करिए। साथ ही साथ आप लोगों को नीचे जो आपको अलग-अलग ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, जिसमें कि आप लोग अपना हाथ भी रेस कर सकते हैं, रिएक्शंस भी दे सकते हैं, व्हाइट बोर्ड और अदर हैं। खैर हमें इन सबसे कोई लेना देना नहीं है। हमारा मेन मोटिव यही है कि जब आप लोगों को कोई सवाल पूछना है तो बस आप अपना हाथ रेस कर दें। हाथ रेस करने के लिए नीचे बच्चों आपको दिखाई दे रहा होगा रिएक्शंस पे यहाँ रेज हैंड है। जैसे ही आप रेज हैंड करेंगे, मेरे पास आपके द्वारा हाथ किए गए रेस पर नोटिफिकेशन आ जाएगा और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग, जैसे मैंने इस कैंडिडेट से रिक्वेस्ट की कि आप अपना अनम्यूट कर लीजिए, तो आप लोग अपने स्क्रीन पर जैसे ही अनम्यूट करेंगे आप अपना सवाल पूछ पाएँगे। बस बच्चों इतना ही करना होता है। लीजिए आप लोगों ने जूम मीटिंग पे मीटिंग ज्वाइन करना सीख लिया। अब बात आती है कि हम लोग शुरुआत कैसे करेंगे, क्या-क्या चीजें हमें पहले पढ़नी है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जिनका प्रैक्टिकल आप लोग कर पाए। बच्चों इस चीज का ध्यान रखिएगा, जो भी क्लासेस में आपको पढ़ाऊँगा अगर आप साथ ही साथ उसका प्रैक्टिकल कर लेंगे तो आपको एमसीक्यू बड़े आराम से समझ आएँगे। बहुत सारे बच्चे गलती ये करते हैं, कंप्यूटर में एमसीक्यू पहले पढ़ लेते हैं और प्रैक्टिकल के लिए ध्यान ही नहीं देते। जैसे बहुत सारे बच्चों के ये मेरे पास मैसेज आते हैं, सर एमसीक्यू टेस्ट सीरीज शुरू करिए। मैंने उनसे पूछा एमएस ऑफिस आता है, बोलता है नहीं। तो क्या फायदा टेस्ट सीरीज शुरू करने में, आपको समझ ही नहीं आएगा। और आप यकीन मानिए अगर आप दो दस हजार क्वेश्चन भी पढ़ लेंगे तो आपको ऐसा ही लगेगा कॉन्फिडेंस है ही नहीं। हम लोग शुरुआत करेंगे अपनी जीमेल आईडी से। बच्चों मैं आप लोगों को जीमेल आईडी बनाना तो एक छोटा सा टॉपिक है, लेकिन मेन टॉपिक्स जो होती हैं वो होती हैं आपकी जीमेल की सेटिंग्स। आप लोगों को ये सारी सेटिंग्स सीखनी चाहिए बिकॉज ये सेटिंग्स आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे कई सारे, क्योंकि जीमेल से तो आपके गिने चुने यही सारे क्वेश्चंस आए कि इनबॉक्स क्या है, स्नूज क्या है, और साथ ही साथ आप लोगों का मेल है, स्पैम है, कैटेगरीज है, लेबल्स कैसे बनाते हैं। लेकिन जो सेटिंग्स है, खासकर जो बड़ी सेटिंग्स है, POP three settings, account import settings, साथ ही साथ सिग्नेचर्स, इन सबसे बच्चों बहुत सारे क्वेश्चंस जनरेट होते हैं और यही बच्चे गड़बड़ी कर जाते हैं।
तो हम लोग एक बेहतरीन तरीके से ये सारी सिक्योरिटीज, सारे एनक्रिप्शंस, ये सभी कुछ अपनी जीमेल का पोर्शन कवर करेंगे। दूसरी चीज बच्चों, मैं आपको एक और भी बता रहा हूँ कि मैंने इस टॉपिक को इसलिए शुरू किया क्योंकि बहुत सारे बच्चों के पास अपने अपना खुद का पीसी नहीं है तो वो प्रैक्टिकल नहीं कर पाते, लेकिन जीमेल एक ऐसा टॉपिक है जिसे आप अपने फोन पर बखूबी प्रैक्टिकल कर पाएंगे। इसके साथ एक और टॉपिक हमारा जुड़ा हुआ है जो मैक्सिमम बच्चे नहीं जानते और वो है आउटलुक। एक चीज मैं बच्चों आपको और बताना चाहूं कि मैं आप लोगों को ऑफिस का सबसे लेटेस्ट वर्जन उस पर पढ़ाऊंगा ताकि आप लोग बेहतर और अच्छे से कवर कर पाएं। मैं जो ऑफिस आपको पढ़ाऊंगा बच्चों वो होगा ऑफिस 2021, जो सबसे लेटेस्ट है माइक्रोसॉफ्ट का। आप लोगों में से बहुत सारे बच्चे ऑफिस 365 के लिए भी बोलते हैं कि सर हमें ऑफिस 365 पर क्वेश्चंस आ रहे हैं, वो हमें बड़ी दिक्कत हो रही है, खासकर आप लोगों की यूपीपीसीएल में। तो बच्चों ऑफिस 365 और ऑफिस 2021 में कोई खास अंतर नहीं है, सिर्फ इतना है कि आप लोगों का ऑफिस 365 जो है इसका सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, यानी कि ये मंथली लेवल पे काम करता है। आप लोगों के पास अगर पांच कंप्यूटर हैं ऑफिस में और आप तीन महीने चलाना चाहते हैं तो इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जबकि ऑफिस 2021 जो है वो वन टाइम परचेज करना पड़ता है बस, बाकी आपको सारे फंक्शंस वैसे ही मिलेंगे। तो आउटलुक से हम लोग शुरुआत करेंगे। आउटलुक एक बेहतरीन सॉफ्टवेयर है जिस पर कि आप लोग अपनी जीमेल आईडी को इंपोर्ट कराएंगे और आउटलुक में कैसे ऑफिस में काम होता है, क्योंकि आपको क्या लगता है कि कोई भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जो है, भले बैंकिंग हो या फिर स्टेट गवर्नमेंट हो, वहां पर आपको जीमेल पे मेल भेजी जाती होंगी, वहां पर जीमेल पे सारा काम होता है। नहीं बच्चों, वहां पर सभी काम, सभी डिपार्टमेंट पे काम आउटलुक पे किया जाता है। आप आउटलुक के ही थ्रू अपना पूरा ऑफिस मेंटेनेंस करते हैं, क्योंकि आउटलुक बैकएंड से जीमेल से जुड़ा होता है। और साथ ही साथ इसमें एक अच्छी चीज ये है कि आप इसमें कैलेंडर्स, अपने कॉन्टैक्ट्स, सभी कुछ, यहाँ तक कि टू डू लिस्ट, सभी कुछ अपने फोन को सिंक करके रख सकते हैं। ये सभी चीजें मैं आपको करके दिखाऊंगा, इसलिए आप सबसे सजेस्ट है कि आप लोग अपने प्रैक्टिकल को रियल एस्टेट में करने या रियल लाइफ में करने के लिए ऑफिस 2021 जरूर कर लें, या फिर अगर आपके पास ऑफिस 365 मिल जाता है तो वो कर लें। तो हम लोग बच्चों यहीं से शुरुआत करेंगे और ये बहुत ही जबरदस्त होगा। इसके बाद मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि जो भी आप लोगों ने पढ़ा है उसमें हम लोग प्रैक्टिकल्स के साथ साथ एमसीक्यू फिनिश करेंगे। एमसीक्यूज यानी कि जो ऑफिस आउटलुक के और जीमेल के एमसीक्यूज हैं। ईमेल और आउटलुक खत्म करने के बाद हम लोग सीधा आएंगे एमएस ऑफिस पे, बाकी ऑप्शन पे जिसमें वर्ड है, एक्सेल है, पावर पॉइंट है, इनको हम लोग फिनिश करेंगे। देखिए आउटलुक का सबसे बढ़िया बेनिफिट ये मिलेगा आपको कि जो बाकी कमांड्स हैं जो बहुत सारी जगह बच्चे नहीं पढ़ पाते, जैसे कि मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे ही दिखा देता हूं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हम लोगों ने वर्ड सीखा, वर्ड पे काम किया। अब आपको मान लीजिए कि किसी को भी एक रिज्यूमे बनाना है तो आपने एक रिज्यूमे तैयार कर लिया, इसमें बने बनाए सैंपल से आपने ले लिया।
अब क्योंकि आपके इसके साथ आउटलुक सिंक हो चुका है तो आप लोगों को बढ़िया ऑप्शन मिलता है कि आप लोग सीधा सीधा इसको शेयर कर लीजिए यहीं से। तो देखिए शेयर करने के बाद आपको मेल ऑप्शन मिल जाएगा और आपको आउटलुक आउटलुक पे जाने की जरूरत ही नहीं है। यहीं से आप इसे पीडीएफ में कन्वर्ट कर दीजिए और सेंड कर दीजिए, या तो आप लोग सीधा एज ए फाइल अटैचमेंट कर दीजिए। लीजिए मैंने पीडीएफ पे सेंड कर दिया और लीजिए मेरे पास तुरंत आउटलुक ओपन हो गया। और आउटलुक पर मैंने जिसको भी यहाँ पे टू पे देखिए मैंने अपना यहाँ पे पूरा आ, फोन बुक तैयार कर रखी है। तो फोन बुक के अंदर मेरे पास जितने भी कैलेंडर में कॉन्टैक्ट्स है उनको बस क्लिक किया, ओके किया और बस अपना मैसेज लिख किया, सेंड किया, चला गया उसके पास मेल। तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोगों को सीखने लायक हैं और ये बेहतरीन, ये आगे काम में भी बड़ी हेल्प करेंगी। तो बच्चों इसी से हमारी शुरुआत होगी। मिलते हैं हम आपको अगले पूरे वीडियो में और आज ही साथ हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आप लोग जो दो अक्टूबर की क्लास है बच्चों, उस क्लास में हम लोग बेसिकली कुछ डिस्कशंस करेंगे अपने इन्हीं टॉपिक्स के ऊपर। हम लोग आप बच्चों के साथ शेयर करेंगे उनके आइडियाज की वो लोग कैसे प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं और आप लोगों की और भी कुछ चीजें। तो दो अक्टूबर की क्लास में सभी लोग ज्वाइन करें। क्लास सुबह दस बजे है बच्चों, दस बजे के बैच में आप लोगों को है। ये ओपन बैच है, आप में से कोई भी बच्चा ज्वाइन कर पाएगा। इसका लिंक मेरे व्हाट्सएप पर भी आपको मिल जाएगा, साथ ही साथ आप लोगों को मेरे टेलीग्राम पे, यूट्यूब पे सभी जगह लिंक मिलेगा। और अगर हमारे पास जो लिमिट है, अगर उससे ज्यादा बच्चे होंगे तो ये यूट्यूब पर लाइव भी चलेगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में। Welcome you all, let's start. हम लोग शुरू करेंगे अपने एपीएस और ऑडिटर के batch. Good bye, take care.